दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा 11 के विश्व इतिहास विषय का अध्याय सात, जिसका नाम है बदलती हुई सांस्कृतिक परंपराएँ। दोस्तों, जैसा कि हम अध्याय छः समाप्त कर चुके हैं पूरा, और जब हमने अध्याय छः शुरू किया था तो आपको बताया था कि हम ये जो अध्याय तीन अध्याय पढ़ रहे हैं एक साथ, अध्याय छः, अध्याय सात और अध्याय आठ, जो आपकी पाठ्य पुस्तक विश्व इतिहास के कुछ विषय से लिया गया है, इन तीनों भागों को या तीनों अध्यायों को हम एक इकाई के रूप में अध्ययन कर रहे हैं, क्योंकि ये जो तीनों जो तीनों अध्याय हैं ये तीनों आपस में गुथे हुए हैं, क्योंकि इस पूरे इकाई को हमने नाम दिया है बदलती हुई परंपराएँ, यानी कि हम इतिहास के उस कालखंड का अध्ययन कर रहे हैं तीनों अध्यायों में जब कुछ परंपराएँ बदल रही है। और दोस्तों पता है कि इतिहास जो है वो एक बहती हुई नदी के समान होता है, एक बहती हुई धारा के समान होता है जो लगातार बहती रहती है, और इसमें हम किसी एक अध्याय, किसी एक कालखंड को अलग से लेकर उसका अध्ययन नहीं कर सकते, और अगर हम ऐसा करते हैं तो हम उसका जुड़ाव दूसरे कालखंडों से नहीं कर पाते हैं। तो इतिहास इस मामले में अन्य विषयों से अलग होता है, तो हमें घटनाक्रमों का एक क्रम जो है वो बांधना पड़ता है, एक नदी के समान उसे चलाना पड़ता है। इसी वजह से हमने ये जो इकाई रखी गई है आपकी इकाई जो बदलती हुई परंपराएँ हैं, जिसमें कि अध्याय छः, अध्याय सात और अध्याय आठ को रखा गया है, उनमें जो परिवर्तन हुए ऐसे परिवर्तनों का अध्ययन किया जा रहा है। ये कोई कालखंड विशेष नहीं कह सकते, ना इसे आप प्राचीन काल कह सकते हैं, ना इसे आप आधुनिक काल कह सकते हैं, और ना ही इसे आप मध्यकाल कह सकते हैं। मोटे तौर पे जो पूरा कालखंड है जिसमें कि हम अध्ययन कर रहे हैं विशेषकर ग्यारहवीं से लेकर सत्रहवीं शताब्दी के काल का, तो ये जो काल है ग्यारहवीं से लेकर सत्रहवीं शताब्दी का जो काल है, ये बदलती परंपराएं, यानी कि इस पार्ट में, इन भागों में या इन अध्यायों में हम उन परंपराओं के बारे में बात करेंगे जिन्होंने पूरे इतिहास में, विश्व इतिहास में कई बदलाव लेके आई और उनकी वजह से हम आधुनिक काल की तरफ बढ़े। ये मुख्य रूप से हम देखते हैं कि जब प्राचीन काल समाप्त होता है वहाँ से शुरू होती है, और जब आधुनिक काल शुरू होता है वहाँ पर समाप्त होती जाके परंपराएं। और इसमें हम मुख्य रूप से सबसे पहले हमने जैसे अध्याय छः जब हमने पढ़ा था तो उसमें हमने अध्ययन किया था, उसमें हमने मुख्य रूप से देखा था कि जब नौवीं शताब्दी का जो अंत होता है तब जो प्राचीन काल के जो बड़े बड़े साम्राज्य थे, जो कि अंतर महाद्वीपीय साम्राज्य थे, जिनमें हम रोमन साम्राज्य को शामिल कर सकते हैं, अरब साम्राज्य को शामिल कर सकते हैं, तो मिस्र के साम्राज्य को शामिल कर सकते हैं, तो ऐसे जो साम्राज्य थे उनका अंत होते हुए दिखाई देता है नौवीं शताब्दी के अंत में। लेकिन ये जो अंत है ये पूरी तरह से एक साथ नहीं, जैसा अभी हमने आपको बताया कोई भी घटना इतिहास में एकदम से नहीं होती, उसके कुछ कारण या उसके कुछ कारण अवश्य होते हैं। तो वैसे ही जब ये इन साम्राज्यों का अंत शुरू हुआ नौवीं शताब्दी के अंत में, तो उसके बाद कुछ परिवर्तन हमें देखने को मिलते हैं दोस्तों, क्योंकि ये जो साम्राज्य थे, जिससे जैसे रोमन साम्राज्य की अगर हम बात करें, ये जो साम्राज्य थे ये अंतर महाद्वीपीय साम्राज्य थे। इसका अर्थ ये होता है कि ये साम्राज्य एक महाद्वीप से लेकर दूसरे महाद्वीप में फैले हुए थे। तो इन महाद्वीपों का जो असर था आपस में बहुत महत्वपूर्ण था, क्योंकि जब लोग आपस में मिलते थे तो काफ़ी कुछ एक दूसरे से वो सीखते भी थे।
तो जब ये महा, ये साम्राज्य समाप्त हुए, विशेषकर फिर हमने अपना ध्यान जो था वो यूरोप के इतिहास पर केंद्रित किया था। जो अध्याय छः था उसमें हमने कहा था कि हमारा जो पूरा अध्ययन है विशेषकर यूरोप को केंद्र बनाकर किया गया है। तो हमने विशेषकर पश्चिमी यूरोप और मध्य यूरोप पर अपना ध्यान केंद्रित किया था और देखा था कि किस प्रकार उस महान रोमन साम्राज्य के पतन के पश्चात जो यूरोप का इतिहास है उसमें एक नई तरह का संघर्ष हम शुरू होते हुए देखते हैं। उसमें मुख्य रूप से जो भूमि पर नियंत्रण को लेकर एक संघर्ष शुरू हो जाता है वहां पर, और हम देखते हैं कि छोटे-छोटे जो राज्य हैं वहां निर्मित हो जाते हैं और भूमि पर नियंत्रण को लेकर आपस में संघर्ष करते हैं। और इस समय भूमि पर नियंत्रण ही एक प्रमुख कारण होता है सभी वर्गों में टकराव का। और इस भूमि के नियंत्रण को लेकर एक नई व्यवस्था हमारे सामने आती है, विशेषकर तेरहवीं शताब्दी, ग्यारहवीं से तेरहवीं शताब्दी के बीच में। उस व्यवस्था को हम सामंतवाद के नाम से जानते हैं। और जब हमने सिर्फ अध्याय छः पढ़ा था तो हमने ये देखा था कि जो सामंतवाद था, इस ये जो सामंतवाद था ये मुख्य रूप से यूरोप में तीन वर्गों का संघर्ष का इतिहास था, या तीन वर्गों के आपसी संबंधों का इतिहास था, जिसे हम सामंतवाद के नाम से जानते हैं। इन तीन वर्गों में हमने पादरी वर्ग के बारे में अध्ययन किया था, अभिजात वर्ग के बारे में अध्ययन किया था जिसका भूमि पर नियंत्रण था। इसके अलावा हमने कृषक वर्ग के बारे में अध्ययन किया था जो कि दास की स्थिति में था और वो पूरी व्यवस्था को संभाले हुए था कहीं ना कहीं। तो ये सामंतवाद जो है और ये मध्यकालीन, मुख्य रूप से मध्यकालीन यूरोपीय इतिहास की एक प्रमुख विशेषता मानी जाती है सामंतवाद। और सामंतवाद की अपनी कमियों के कारण ही बाद के जो आधुनिक इतिहासकार थे उन्होंने, बाद के जो इतिहासकारों ने इन्हें इसे एक अंधकार युग के रूप में प्रचारित किया था। लेकिन बाद के आज, आज के जो इतिहासकार हैं, विशेषकर कुछ आधुनिक इतिहासकार, उनका मानना है कि वो कोई अंधकार का युग नहीं था, या किसी काल विशेष को अंधकार का युग कह देना वो सही नहीं होता है। हालांकि ये बहस अपनी जगह है, लेकिन फिलहाल हमने जब ये देखा था कि सामंतवाद प्रचलित था और सामंतवाद में इन तीनों वर्गों में जब आपसी संघर्ष शुरू हुआ, विशेषकर बारहवीं से लेकर चौदहवीं शताब्दी के बीच एक संघर्ष हम देखते हैं और कई ऐसे परिवर्तन वहां हमें होते हुए दिखाई देते हैं जिसकी वजह से हमें आधुनिक काल की आहट सुनाई देती है। और दोस्तों जब चौदहवीं से लेकर सत्रहवीं शताब्दी का जो दौर, सोलहवीं शताब्दी का जो दौर है, वो जो दौर बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि जो बदलाव चौदहवीं शताब्दी से पहले हुए थे उन्होंने एक तरह से सामंतवाद का पतन का मार्ग प्रशस्त किया था। और जैसे ही सामंतवाद का पतन हुआ था उसमें हमने मुख्य रूप से देखा था कि जो नगरों का विकास हुआ था, व्यापार वाणिज्य का जो विकास हुआ था और राजनीतिक क्षेत्र में जो नए शासक वर्ग आए थे उन्होंने इन बदलावों के लिए एक आधार भूमि तैयार की थी। तो दोस्तों आज का जो ये अध्याय है, इस अध्याय में हम यही बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं पृष्ठभूमि की और निरंतरता की, क्योंकि इस भाग का हमने नाम यही रखा है। अध्याय का नाम आपको पता है, बदलती हुई सांस्कृतिक परंपराएं, यानी हम कुछ ऐसी परंपराओं की बात करेंगे जिन्होंने हमें आधुनिक काल की आहट दी। तो ऐसी क्या परंपराएं थी और इसको हमने मुख्य रूप से जो नाम रखा है इस पूरे अध्याय का, अगर आप हम कह सके, हालांकि अध्याय का जो नाम है वो बदलती हुई सांस्कृतिक परंपराएं, लेकिन इसे हम पुनर्जागरण के नाम से जानते हैं।
इस पूरे कालखंड को हम पुनर्जागरण के नाम से भी जानते हैं। तो इस भाग का हमने नाम रखा है पृष्ठभूमि तथा निरंतरता। इसका अर्थ यह है दोस्तों कि हम यहाँ पर एक पृष्ठभूमि तैयार कर रहे हैं जो पूरे अध्याय में जो पढ़ने जा रहे हैं हम, क्योंकि हम इस भाग को और फिर हमने रखा इसका नाम निरंतरता। निरंतरता का मतलब यह कि पिछले अध्याय से इसको जोड़ते हुए हम आगे के अध्यायों को साथ इसका संपर्क स्थापित करेंगे। तो निरंतरता भी है और पृष्ठभूमि भी है। तो अलग से उस अध्याय को ये न समझिए कि हम सातवां अध्याय अलग से पढ़ रहे हैं। आपको एक तरह से वही कालखंड जो आपने छठा अध्याय पढ़ा था उसी के क्रम में इसे आगे बढ़ाते हुए बढ़ना है हमें। तो पृष्ठभूमि और निरंतरता की अगर बात करें तो ये सामंतवादी व्यवस्था मध्यकालीन यूरोप की एक प्रमुख विशेषता थी, हमने बताया था। और उसने एक लंबे समय तक, यानी कि लगभग नौवीं से लेकर ग्यारहवीं शताब्दी तक, और या यूँ कहें आप तेरहवीं शताब्दी तक यूरोप के इतिहास को प्रभावित किया था उसने पूरी तरह से। पूरा जो यूरोप का इतिहास है इनके आपसी संबंधों का ही ताना बाना था। सामंतवादी व्यवस्था के जो तीन वर्ग थे उनका ताना बाना था, जिसमें मुख्य रूप से तीन वर्गों की बात हमने की थी, पादरी वर्ग, अभिजात वर्ग और कृषक वर्ग, जिसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हुए दिखाई देते हैं। लेकिन समय के साथ साथ इनके आपसी संबंधों में बदलाव हमने देखा था, और विशेषकर वो बदलाव हमने कब देखा था, वो तेरहवीं से लेकर चौदहवीं शताब्दी की अभी हमने बात की, ये बदलाव हमने वहां देखा था। और ये जो बदलाव आया था ये वो मुख्य रूप से व्यापार और वाणिज्य की उन्नति की वजह से ये बदलाव आया था, जिसने कि नगरों के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। हमने देखा था कि किस प्रकार कृषि में क्रांति आई थी, कृषि की प्रौद्योगिकी बदल गई थी, और उस कृषि प्रौद्योगिकी के बदल जाने से ही व्यापार का विकास, विशेषकर जो नगरों की जो जनसंख्या थी उसमें वृद्धि हुई थी, क्योंकि अतिरिक्त खाद्यान्न उत्पादन होने लगा था और अतिरिक्त खाद्यान्न उत्पादन होने से नगर की जनसंख्या बढ़ने लग गई थी। और ये नगरी जो जनसंख्या थी इसका जो वातावरण था, वो जो माहौल था, बहुत ही स्वतंत्र प्रकृति का था। और व्यापारी वर्ग जो था वो अब अधिक धनवान हो गया था, अधिक पैसे वाला हो गया था, अधिक अमीर हो गया था। तो उसने उस अभिजात वर्ग को चुनौती प्रस्तुत की जो अभिजात वर्ग अभी तक भूमि पर नियंत्रण स्थापित किए हुए था। और हमने ये भी देखा था कि जो इस नगरों के विकास से और व्यापार वाणिज्य के विकास से राजाओं के पास एक नए साधन या विकल्प उपस्थित हो गए थे उनके वित्तीय साधनों के लिए, क्योंकि जो व्यापारी थे और साहूकार थे, जो बैंकर्स थे, वो राजाओं को ऋण देने के लिए तैयार और राजाओं को आर्थिक सहायता वो दे, उपलब्ध कराते थे। इससे राजाओं की जो निर्भरता थी सामंतवाद पर या सामंतों पर जो निर्भरता थी वो लगातार कम होती गई। इससे भी सामंतवाद का पतन शुरू हो गया था। तो ये जो परिवर्तन आए हैं तेरहवीं से चौदहवीं शताब्दी के बीच, ये बहुत महत्वपूर्ण परिवर्तन थे जो हमें आगे के अध्याय में हम इनके बारे में देखेंगे क्या परिवर्तन थे और उनकी वजह से कौन सी बहुत महत्वपूर्ण घटना घटी थी। इसके बाद देखा कि इन सभी परिवर्तनों ने सामंतवाद के लिए एक बड़ी चुनौती खड़ी कर दी थी तथा उनके अंत का मार्ग प्रशस्त किया था, और इसी वजह से हमें आधुनिक काल की आहट सुनाई देती है। इस अध्याय में, विशेषकर इस अध्याय में हम उन उस बिंदु से आगे बढ़ेंगे जो हमने परिवर्तन देखे थे वहां पर, हम उस बिंदु से आगे बढ़ेंगे कि किस प्रकार सामंतवाद अंतिम सांसें ले रहा था और उसके बाद क्या हुआ। आखिर जब हमने अध्याय छः समाप्त किया था तो आपको उस नोट पर अध्याय समाप्त किया था, हमने कहा था कि पता कीजिए, गूगल कीजिए कि आखिर ये पुनर्जागरण होता क्या है।
और आशा करता हूं कि आपने वो किया होगा, आपने जानने की कोशिश की होगी कि पुनर्जागरण क्या है। दोस्तों, वाकई में पुनर्जागरण में यही सब कुछ है कि जब मनुष्य में जिज्ञासा उत्पन्न हुई, हर चीज़ के प्रति वो तर्क वितर्क करने लगा, हर क्षेत्र में सवाल पूछने लगा, तब पुनर्जागरण हुआ। हालांकि भारत में भी हम पुनर्जागरण को देख सकते हैं। जब आप भारत के अध्याय आपने छः पढ़ा होगा तो आपने देखा होगा कि वहाँ भी भारत में भी एक पुनर्जागरण आया था। हालांकि वो जो पुनर्जागरण है वो अलग तरीके का है और यूरोप का जो पुनर्जागरण अलग, लेकिन फिलहाल ये है कि जब आप में जिज्ञासा उत्पन्न होती है, जब आप हर सवाल, हर चीज़ पे सवाल उठाते हैं, तब एक तरह से पुनर्जागरण होता है। और यूरोप के इतिहास में वो जो कालखंड था वो चौदहवीं चौदहवीं से लेकर सत्रहवीं शताब्दी के बीच में, सोलहवीं शताब्दी के बीच में जो कालखंड था वो पुनर्जागरण के काल नाम से जाना जाता है। तो हमने देखा कि हम उस बिंदु से आगे बढ़ रहे हैं जब वो परिवर्तन होते हैं और सामंतवाद समाप्ति की ओर होता है। अर्थात चौदहवीं शताब्दी के बाद का यूरोपीय इतिहास पर यहां हम नजर डालेंगे, देखेंगे कि आखिर किस प्रकार तेरहवीं तथा चौदहवीं सदी में हुए परिवर्तनों ने यूरोप में एक सांस्कृतिक बदलावों की शुरुआत की, एक पूरा परिवर्तन शुरू कर दिया उसने। ये सांस्कृतिक बदलाव है मुख्य रूप से, याद रखिएगा। ये आर्थिक क्षेत्र में होने वाले बदलावों यहाँ नहीं, क्योंकि आर्थिक क्षेत्र के बदलाव हम अध्याय छह में बहुत ढंग से पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पर आपके लिए सांस्कृतिक बदलावों का दौर आप देखेंगे। सांस्कृतिक बदलावों का मतलब है कला के क्षेत्र में आप बदलाव होते हुए देखेंगे, बड़े बदलाव देखेंगे। हालांकि ये भी देखेंगे कि उन्होंने प्राचीन काल की जो परंपराएं थी उनको किस प्रकार ग्रहण किया और एक नई ताजगी भी वो लेकर आते हैं। इसके अलावा सांस्कृतिक क्षेत्र में कला के क्षेत्र में बदलाव है, साहित्य के क्षेत्र में बदलाव है और विज्ञान और धर्म के क्षेत्र में भी बड़े बदलाव दिखाई देते हैं। इसीलिए इस पूरे अध्याय का नाम ही सांस्कृतिक बदलाव रखा गया है। सांस्कृतिक परंपराएं जो हैं किस प्रकार से बदली, वो इस अध्याय में अध्ययन कर रहे हैं। मुख्य रूप से यहाँ पर जो अध्ययन करने का जो हमारा कालखंड है वो चौदहवीं से लेकर सत्रहवीं सदी है, लेकिन आप मुख्य रूप से मानिए कि 1350 से लेकर 1550 ईस्वी के बीच, यानी कि चौदहवीं से लेकर पंद्रहवीं शताब्दी, सोलहवीं शताब्दी का जो काल है वो हमारा कालखंड है मुख्य रूप से अध्ययन का। जैसा हमने बताया था कि हम इस किसी एक विशेष समय को तय नहीं कर सकते हैं, तो ये एक अध्ययन की दृष्टि से आप मान सकते हैं कि ऐसा हमारा समय कालखंड है। तो तेरहवीं से चौदहवीं से सत्रहवीं शताब्दी का कालखंड है जिसका अध्ययन हम इस पूरे अध्याय में करने जा रहे हैं, और फिर हम उसे आठवें अध्याय से भी उसे किस प्रकार से जोड़ेंगे वो बाद में हम देखेंगे। तो बदलावों को हम कभी-कभी यूरोप में, इन्हीं बदलावों को जो ये सांस्कृतिक बदलाव आए हैं इन्हें ही हम क्या कहते हैं, यूरोप में पुनर्जागरण। बहुत ही महत्वपूर्ण ये टॉपिक है विश्व इतिहास का। तो यूरोप में पुनर्जागरण, और इसे हर व्यक्ति को पढ़ना चाहिए, वो इतिहास का छात्र हो या नहीं हो, लेकिन उसे कम से कम इस पुनर्जागरण को जरूर अध्ययन करना चाहिए, क्योंकि इसकी वजह से बहुत बड़े बदलाव आए थे और आज भी हमें प्रेरित कर सकता है ये पुनर्जागरण की जो विशेषताएं थी वो। अब हम देखते हैं कि चौदहवीं से लेकर सत्रहवीं शताब्दी तक जो परिवर्तन आए वो कौन-कौन से थे, मुख्य रूप से क्या सांस्कृतिक परिवर्तन थे। हमने देखा कि नगरीय संस्कृति का उत्थान हो चुका था पूरी तरह से, और फ्लोरेंस जैसा नगर, हम देखेंगे कि इटली जो था वो मुख्य रूप से पुनर्जागरण के जन्मभूमि मानी जाती है, वहीं से पुनर्जागरण शुरू होता है, क्योंकि इटली जो था वो भूमध्य सागर के बीच में स्थित था, इसी वजह से वहाँ व्यापारिक नगरों का विकास हुआ था और नगरीय संस्कृति की वजह से ही ये जो पूरा पुनर्जागरण है शुरू होता है। ये हम नगरों में होता हुआ देखते हैं सबसे पहले। इसके अलावा कला और ज्ञान के केंद्र के रूप में विकास भी हम देखते हैं। इन नगरीय संस्कृति का विकास होता है, इसके अलावा कला के क्षेत्र में बड़े परिवर्तन आते हैं, ज्ञान यानी साहित्य के क्षेत्र में बड़े परिवर्तन हम देखते हैं। इसके अलावा मुद्रण वो सबसे बड़ा आविष्कार, ये मुद्रण और छापेखाने का जो आविष्कार था, छापेखाने का आविष्कार, हालांकि हम देखते हैं कि जो छापेखाने की जो तरीका था वो चीन में विकसित पहले ही हो चुका था, कागज का आविष्कार चीन में हो चुका, यहाँ कागज के उपयोग में बढ़ोतरी होती, कागज का जो आविष्कार है वो चीन में हो चुका था, लेकिन कागज के जो इतना बड़े स्तर पर इस्तेमाल किया गया उसका, वो जो है वो यूरोपीय इतिहास में ही हम देखते हैं, विशेषकर इस कालखंड में जिसको हम पुनर्जागरण के नाम से जानते हैं, वहां हम देखते हैं मुद्रण और छापेखाने का आविष्कार इस पूरे काल में हम देखते हैं, जो बहुत ही बड़ी क्रांति थी। ऐसा माना जाता है कि लेखन के बाद जो अगर कोई सबसे बड़ी क्रांति मानी जाती है तो वो है मुद्रण की क्रांति। पूर्व स्थापित धार्मिक विश्वासों को चुनौती दी गई। इसमें एक बहुत बड़े धार्मिक बदलाव भी हम देखेंगे। हम देखेंगे कि मार्टिन लूथर किंग, जो मार्टिन लूथर जो थे, उन्होंने किस प्रकार से एक बड़े बदलाव का वाहक बने थे। वो एक बड़ा धार्मिक आंदोलन लेके आए थे, कैथोलिक चर्च के विरुद्ध एक बड़ा धार्मिक आंदोलन वो लेके आए थे। तो पूर्व स्थापित जो धार्मिक विश्वास थे, मनुष्य के बारे में जो विश्वास थे, उसमें काफ़ी बदलाव आया। जिस तरह से धर्म का जो दखल था हर क्षेत्र में था, वो दखल काफ़ी कम हो गया था, उसको चुनौती दी गई थी हर क्षेत्र में। इसके अलावा हम अंत में ये देखेंगे कि किस प्रकार से भौगोलिक खोजों की फिर वापस शुरुआत होती है। भौगोलिक खोजों का जो दौर है दोस्तों, पंद्रहवीं से सोलहवीं शताब्दी तक माना जाता है, उससे आगे का दौर माना जाता है और सत्रहवीं शताब्दी के लिए उसने मार्ग प्रशस्त किया था। तो भौगोलिक खोजों को भी इसकी वजह से प्रोत्साहन मिलता है पुनर्जागरण की वजह से। तो ये जो चौदहवीं से लेकर सत्रहवीं सदी के बीच में जो होने वाले परिवर्तन है वो ये मुख्य रूप से हैं जिनका अध्ययन इस पूरे अध्याय में किया जाना है। इसके अलावा अब हम जो ये पुनर्जागरण की बात हम करते हैं, शब्द की बात करते हैं, आखिर वो शब्द बना कैसे है। उन्नीसवीं विशेषकर ये शब्द जो है बाद में गढ़ा गया है। ये जो परिवर्तन आए थे, हमने बताया आपको चौदहवीं से लेकर सोलहवीं शताब्दी के बीच में जो बड़े परिवर्तन हुए, विशेषकर जो सांस्कृतिक क्षेत्र में जो परिवर्तन हुए थे, उनको उन्नीसवीं शताब्दी के इतिहासकारों ने रेनेसा नाम दिया था। याद रखिएगा, उन्नीसवीं शताब्दी के जो इतिहासकार थे उन्होंने इस पूरी जो शताब्दियां थी, यानी कि चौदहवीं से लेकर सोलहवीं शताब्दी तक, इन पर इसमें जो परिवर्तन आए थे, विशेषकर जो सांस्कृतिक परिवर्तन आए थे, उनके लिए रेनेसा शब्द का इस्तेमाल किया गया है। याद रखिए, इंग्लिश में ये रेनेसा शब्द जो है इसका इस्तेमाल किया, जिसका शाब्दिक अर्थ है पुनर्जन्म, पुनर्जन्म या पुनर्जागरण।
और जो उस काल के सांस्कृतिक परिवर्तनों को दर्शाता है। देखिए, शब्द है पुनर्जागरण, तो आप कहेंगे कि आखिर बदलाव क्या ऐसे थे जो दोबारा जागा कोई कोई देश नहीं जागा। पूरी एक तरह से पूरा यूरोप का जो इतिहास है, हम ये देखते हैं कि वहां हर क्षेत्र में पुनर्जागरण होता है। इसका मतलब है कि लोग अपनी प्राचीन परंपराओं के बारे में दोबारा जानने का प्रयत्न करते हैं। यहाँ प्राचीन परंपराओं से जरूर मतलब याद रखिएगा, जब जब भी हम ये अध्याय पढ़ेंगे प्राचीन परंपराओं की बात करेंगे, वो कौन-कौन सी प्राचीन परंपराएं हैं जिनके बारे में हम अध्ययन करेंगे, तो याद रखिएगा विशेषकर हम रोमन और यूनानी परंपराएं जो थी, जब रोमन साम्राज्य था अतीत में, रोम और रोमन और यूनान की जो परंपराएं थी प्राचीन, उनकी तरफ लोगों का ध्यान गया। उन्होंने देखा कि हमारा जो इतिहास था, प्राचीन काल में जो इतिहास था कितना समृद्धशाली रहा था। इसी वजह से दोस्तों कई बार ये कहा जाता है कि ये जो दौर था, इससे जो पहले का जो दौर है, विशेषकर जिसको मध्यकाल हम कहते हैं, वो जो दौर था अंधकार का युग के रूप में उसे कई बार परिभाषित किया जाता है, क्योंकि उसमें एक तरह से सभी तरह की जो प्रगति थी सांस्कृतिक क्षेत्र में वो रुक गई थी। इसीलिए ये जो प्राचीन पुनर्जागरण हुआ, कला हर क्षेत्र में पुनर्जागरण हुआ, इसका मतलब लोगों ने अपनी प्राचीन परंपराओं की तरफ ध्यान दिया, उनके प्रति आकृष्ट हुए और उनका इस्तेमाल वो हर क्षेत्र में करने लगे। उनका दोबारा यानी साहित्य में दोबारा अध्ययन होने लगा। कला के वो क्षेत्र जो कि रोमन साम्राज्य में जो शैलियाँ प्रचलित थी वो दोबारा लोगों ने इस्तेमाल करने, उनका दोबारा इस्तेमाल हुआ। चित्रकला में नवीन तो लेकिन इसका मतलब ये कतई नहीं था कि पुनर्जागरण में केवल पुरानी परंपराओं का इस्तेमाल किया गया, इसमें कुछ नवीन शैलियां भी विकसित होते हुए हम देखते हैं, जिनका अध्ययन हम आगे करेंगे। अब इतिहासकार यहां पर एक याद रख, तो आपको ये समझ लेना चाहिए कि रेनेसां शब्द पुनर्जन्म जिसका अर्थ होता है और पुनर्जागरण इसी के लिए कहा है। विशेष विशेषकर ये जो वर्ड, ये शब्द है वो फ्रेंच भाषा का एक शब्द है। इतिहासकार जो थे, इतिहासकार एक जेकब बर्कहर्ट, इनका नाम याद रखिएगा। इतिहासकार जेकब बर्कहर्ट ने 1860 ईस्वी में उन्होंने एक पुस्तक लिखी थी। उस पुस्तक का नाम था the civilization of the Renaissance in Italy. याद रखिए इस बुक का नाम the civilization of the Renaissance in Italy में इन परिवर्तनों के बारे में लिखा। पहली बार उन्होंने इस पर इन परिवर्तनों के बारे में लिखा कि ये विशेषकर परिवर्तन जो आए थे साहित्य के क्षेत्र में, वास्तुकला के क्षेत्र में और चित्रकला के क्षेत्र में जो परिवर्तन आए थे उनकी जानकारी दी और उन्होंने कहा कि यही परिवर्तन जो वास्तव में क्या है, वही परिवर्तन जो है वो रेनेसां है, वही परिवर्तन पुनर्जागरण है। तो इस प्रकार उन्होंने चौदहवीं से लेकर सत्रहवीं शती सदी का जो तक की जो इटली के नगरों में हुआ मानवतावादी संस्कृति के विकास के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी हमें प्रदान की कि किस प्रकार इस काल विशेष में इन 300 वर्षों में जो परिवर्तन आए थे उन्हें हम सांस्कृतिक परिवर्तन कहते हैं और उन्हीं को नाम दिया गया बाद में पुनर्जागरण। तो याद रखिएगा उस समय के इतिहासकारों ने या विद्वानों ने इसे पुनर्जागरण नाम नहीं दिया है। 19वीं शताब्दी के जो इतिहासकार थे उन्होंने इसे, इसके लिए जो शब्द इस्तेमाल किया गया था वो था रेनेसां शब्द था, और जिसका अर्थ होता है पुनर्जागरण।
पुनर्जागरण मुख्य रूप से हमने बताया कि चौदहवीं से लेकर सोलहवीं शताब्दी तक के बीच में जो हुए हैं, जो परिवर्तन हुए उनके बारे में, विशेषकर सांस्कृतिक परिवर्तनों के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला शब्द है, जो प्राचीन यूनानी और रोमन सभ्यता से प्रभावित था। याद रखिएगा, ये प्राचीन यूनानी और रोमन सभ्यता से प्रभावित था। ये परिवर्तन तो अवश्य हुए हैं, लेकिन ये प्राचीन, इसीलिए इसका नाम पुनर्जागरण है। प्राचीन रोमन और यूनान में जो परिवर्तन, जो सभ्यता थी उससे प्रभावित थी, इसीलिए इसका नाम पुनर्जागरण रखा गया है। तो दोस्तों, अभी हमने आपका जो एक पृष्ठभूमि आपके लिए तैयार कर दी है कि क्या पृष्ठभूमि है इस पूरे अध्याय की, और एक हमने निरंतरता बनाए रखने की कोशिश की है, आपको छठे अध्याय से इसमें हमने जोड़ने का प्रयत्न किया है। तो छठे और सातवें अध्याय को जोड़ दिया है हमने, एक पृष्ठभूमि आपके लिए तैयार कर दी है कि आगे हम क्या अध्ययन करेंगे। इससे पहले कि हम ये देखें तो अध्ययन बिंदु क्या क्या होंगे, इस पूरे अध्याय में हम क्या क्या पढ़ेंगे वो एक बार नजर डाल लेते हैं। देखिए, सबसे पहले हम देखेंगे कि इटली के नगरों का पुनरुत्थान होता है। यहाँ पर हम ये देखेंगे कि किस प्रकार आखिर चौदहवीं शताब्दी में आकर इटली के जो नगर थे, विशेषकर जो बंदरगाह नगर थे, उनका पुनरुत्थान होता है। जैसे जिसमें फ्लोरेंस सबसे महत्वपूर्ण है, जिनेवा जिस सबसे महत्वपूर्ण है, वेनिस का जो नगर है वो महत्वपूर्ण। तो इटली के जो नगर थे, और यहीं से, यहीं इन्हीं नगरों से पुनर्जागरण शुरू होता है। जो इटली के नगर थे वहीं से पुनर्जागरण शुरू होता है, क्योंकि इटली को ही पुनर्जागरण की पृष्ठभूमि हम मानते हैं, जन्मभूमि हम मानते हैं। तो इटली के नगरों का पुनरुत्थान हुआ, इसी वजह से पुनर्जागरण आता है। इसके अलावा विश्वविद्यालय और मानवतावाद, हम देखेंगे कि इस काल विशेष में जो विश्वविद्यालय थे वहां पर मानवतावाद का अध्ययन शुरू हुआ। आपको यहां पर मानवतावाद के बारे में ध्यान रखें, देखिए मानवतावाद हमने दो बार ये शब्द इस्तेमाल किया है। इस पूरे पुनर्जागरण का जो स्वरूप था वो मानवतावादी स्वरूप था। इसका मतलब होता है कि अब जो अध्ययन का केंद्र बिंदु था, ये, यह पूरी व्यवस्था का जो केंद्र बिंदु था वो मानव हो गया था। इससे पहले यह था कि हमने देखा था मध्यकाल में पूरी तरह से चर्च का नियंत्रण था मनुष्य के ऊपर, मनुष्य के ऊपर या पूरी व्यवस्था के ऊपर चर्च का नियंत्रण था। लेकिन पुनर्जागरणकालीन व्यवस्था में हम देखते हैं कि यहाँ मानवतावाद का विकास होता हुआ दिखाई देता है। इसका मतलब पूरी व्यवस्था की जो धुरी था, जो केंद्र बिंदु था, मनुष्य बन गया था। अब मनुष्य को अधिक महत्व दिया जाने लगा, उसकी गरिमा को महत्व दिया जाने लगा, उसको ये माना जाने लगा कि वो ईश्वर की क्योंकि सर्वोत्तम कृति है तो उसके ऊपर किसी तरह का नियंत्रण संभव नहीं है। तो मानवतावाद का विकास जो है वो पुनर्जागरण की एक प्रमुख घटना है। तो इसका हम विश्वविद्यालय देखेंगे कि कौन-कौन से विश्वविद्यालय थे जहां पर मानवतावाद का अध्ययन शुरू हुआ और किस प्रकार जो मध्यकालीन विषय थे उन्हें हटाकर उनकी जगह मानवतावादी विषयों का अध्ययन शुरू हो गया। इसके अलावा इतिहास का एक मानवतावादी दृष्टिकोण पर भी हम नजर डालेंगे कि इतिहास में जो मानवतावादी दृष्टिकोण है वो क्या मानता है। वो इतिहास का जो मानवतावादी दृष्टिकोण है ये मानता है कि जो इतिहास का जो मध्यकालीन दौर था, विशेषकर जो हजार वर्षों का एक इतिहास है, पांचवीं से लेकर चौदहवीं शताब्दी तक का, वो एक तरह से अंधकार युग माना जाता है। इतिहास जो मानवतावादी इतिहासकार है वो ये मानते हैं। हालांकि इस पर सवाल भी उठाए जाते हैं कि ऐसा कोई कालखंड इतिहास में नहीं होता है जो कि अंधकार, क्योंकि हर हर इतिहास की हर कालखंड के इतिहास के हर भाग के अपनी कुछ विशेषताएं होती है और अपनी कुछ कमियां भी हो सकती है। तो ये इतिहास का जो मानवतावादी दृष्टिकोण है फिलहाल उसके बारे में हम अध्ययन करेंगे। इसके अलावा विज्ञान और दर्शन जो अरबियों का योगदान है, बहुत महत्वपूर्ण है कि विज्ञान और दर्शन के क्षेत्र में जो अरब निवासी थे उन्होंने किस प्रकार का योगदान दिया और उन्होंने किस प्रकार पुनर्जागरण के लिए महत्वपूर्ण भूमिका दी, उसके बारे में हम अध्ययन करेंगे यहाँ पर विज्ञान और दर्शन में अरबियों के योगदान को लेकर। इसके अलावा कलाकार और यथार्थवाद, यहाँ हम बात करेंगे कला, कला के क्षेत्र की बात करेंगे हम। कला में कौन-कौन से परिवर्तन आए थे, कला की बात विशेषकर यानी कि इसमें वास्तुकला की बात होगी, चित्रकला की बात होगी और मूर्ति कला की बात हम करेंगे। और किस प्रकार हम देखेंगे कि जो कला का क्षेत्र था यथार्थवादी हो गया, वास्तविक हो गया, वो लौकिक हो गया, उसका जीवन सांस्कारिक चीज़ों से उसका संबंध हो गया, उसमें केवल कल्पनाएं सीमित नहीं थी। तो कलाकारों ने किस प्रकार यथार्थवाद की रचना शुरू की, यथार्थ चीज़ों की रचनाएं शुरू उन्होंने, निर्माण कार्य उन्होंने किस प्रकार से शुरू किया। हम जैसे हमने बताया कि वास्तुकला के बारे में अध्ययन करेंगे। इसके अलावा प्रथम मुद्रित पुस्तकें हम देखेंगे कि ज्ञान के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में एक बड़ी क्रांति यहाँ पर आती है और जर्मनी के जो गुटेनबर्ग थे वो एक मुद्रण जो मशीन था उसका आविष्कार करते हैं और उसकी वजह से हमें जो पुस्तकें थी या जो ज्ञान था वो आम आदमी के लिए सुलभ हो जाता है और इसकी वजह से भी पुनर्जागरण को बहुत बड़ा बल मिलता है। इसके अलावा हम बात करेंगे महिलाओं की आकांक्षाएं, किस प्रकार प्राचीन जो मध्यकाल था उसमें महिलाओं की स्थिति किस प्रकार की थी, उसकी तुलना करेंगे पुनर्जागरणकालीन महिलाओं के स्थिति से बारे में और देखेंगे किस प्रकार महिलाएँ की आकांक्षा, महिलाओं की आकांक्षाएँ बढ़ी और उन्होंने पूरी व्यवस्था में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने का प्रयास किया और विशेषकर व्यापार व्यवसाय में भी उनकी जो भूमिका थी उसके बारे में हम अध्ययन करेंगे। <clears throat> इसके अलावा ईसाई धर्म के अंतर्गत वाद विवाद बहुत महत्वपूर्ण था। धर्म के क्षेत्र में भी बड़ा बदलाव हम यहाँ पर इस, इस अध्याय में देखेंगे और हम देखेंगे कि किस प्रकार से मार्टिन लूथर एक प्रोटेस्टेंटवाद जो सुधारवाद जो है वो लेकर आते हैं और यूरोप का जो पूरा धार्मिक इतिहास से बदल जाता है और जो पूरा ईसाई धर्म है वो दो भागों में बढ़ जाता है, कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट, जो आज भी प्रचलित है ईसाइयों में। और ये इसी काल की देन है। ये किस काल की देन है? ये पुनर्जागरण के काल की ही देन है कि ईसाई धर्म में अब वाद विवाद उत्पन्न हुए, लोग सवाल उठाने लगे, जो पुरा प्राचीन परंपराएं, निरर्थक परंपराएं थी, आडंबरवाद था, उस पर लोग सवाल उठाने लगे और इस तरह से एक प्रोटेस्टेंट धर्म का जन्म हुआ। और किस प्रकार पूरे इतिहास, यूरोप के इतिहास को, यूरोप के राज्यों को उस तरह से प्रोटेस्टेंटवाद ने बदल के रख दिया। इसके अलावा एक कोपर्निकसी क्रांति, ये विज्ञान के क्षेत्र में होने वाली क्रांति है। विज्ञान के क्षेत्र में क्या बदलाव आए थे उसके बारे में जानने से पहले हम ये देखेंगे कि विज्ञान के क्षेत्र में जो सबसे बड़ा बदलाव आया था वो कोपर्निकस लेकर आए थे। कोपर्निकस ने अपने जीवन काल में एक, एक सिद्धांत दिया था कि पृथ्वी जो है वो केंद्र में नहीं है ब्रह्मांड के, बल्कि सूर्य जो है वो है। तो उन्होंने सूर्य केंद्र सिद्धांत दिया था, जबकि इससे पहले जो पोप था या जो चर्च था उनका मानना था कि जो पृथ्वी है वो तमाम ब्रह्मांड के मध्य में स्थित है, केंद्र में स्थित है। जबकि कोपर्निकस ने कहा कि जो पृथ्वी वो केंद्र में नहीं है बल्कि सूर्य जो है वो केंद्र में। तो सूर्य केंद्र सिद्धांत दिया, इससे पूरा विज्ञान का जो अध्ययन था, पूरी तरह से ब्रह्मांड का जो अध्ययन था वो बदल गया था। तो ब्रह्मांड का अध्ययन की जो बात करेंगे, किस तरह से पूरा ब्रह्मांड का अध्ययन इस समय बदल गया था। अब देखेंगे लास्ट में जब इस अध्याय को हम समाप्त करेंगे तो ये देखेंगे कि क्या वाकई में हमने जब बातें की है, ये जो पुनर्जागरण की बात हमने की यूरोप में, तो क्या वाकई में ऐसा कुछ हुआ था?
क्या ये परिवर्तन अचानक आए थे? तो इस बारे में भी एक हम सवाल करेंगे और उनके जवाब भी आपको देंगे। तो आज के भाग में दोस्तों हमने ये जो पहला भाग है, यानी पृष्ठभूमि और निरंतरता जिसका हमने नाम रखा है, ये हालांकि एक तरह से आपकी जानकारी के लिए, आपको निरंतरता देने के लिए, और याद रखिए इतिहास को पढ़ने का यही सही तरीका है कि आप निरंतरता बनाए रखिए, पृष्ठभूमि का ध्यान रखिए। जो अध्याय आप पढ़ रहे हैं, जो भी टॉपिक आप पढ़ रहे हैं, वो उसका एक पृष्ठभूमि आपको पता होनी चाहिए कि आप क्या पढ़ रहे हैं और क्यों पढ़ रहे हैं, उसके पीछे के क्या कारण थे जिनकी वजह से ये परिवर्तन वहाँ पर आते हैं। तो आज के भाग के लिए इतना ही। आगे के भाग में हम इस अध्याय के बारे में एक एक अलग से टॉपिक लेकर शुरू करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।